नमस्कार साथियों, आप सभी का इस क्लास में स्वागत है। आज हम यूपी पीजीटी 2016 में जो एग्जाम हुआ था उसका सेकंड पार्ट हल करने का प्रयास करेंगे। पहले पार्ट में हम कुल पैंसठ प्रश्नों को हल कर चुके हैं, तो अब 66 से शुरू करते हैं। पेपर बहुत आसान है, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। कुछ कुछ ऐसे प्रश्न हैं जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आपके नोट करने लायक है, तो आप उनको नोट कर लीजिए और अपने नोट्स के अंदर उनको लिख लीजिए, वो दोबारा भी परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं। शुरू करते हैं प्रश्न नंबर छियासठ से। विवाह का किस प्रकार का स्वरूप विश्व में कहीं नहीं पाया जाता है? एक विवाह सर्वमान्य हो गए हैं आजकल, धीरे धीरे पूरी दुनिया में विवाह का जो स्वरूप है वो कहां किस तरफ बढ़ रहा है? एक विवाह की तरफ बढ़ रहा है। बहुपति विवाह कुछ ही ऐसे जनजातीय समुदाय बचे हुए हैं जहां पे बहुपति विवाह होता है, और बहुपत्नी विवाह है वो कुछ धर्म विशेष में, जैसे कि इस्लाम में चार पत्नियां रखी जा सकती है। हिंदू धर्म में पहले हम देखते हैं कि कई जगह दो पत्नियां हुआ करती थी, दो के ही ज्यादा एग्जाम्पल मिलते हैं, और हो सकता है इस प्रकार की अनेक जनजातियां हो जिनमें बहुपत्नी विवाह होते हो। और समूह विवाह, समूह विवाह दुनिया में कहीं भी नहीं होते हैं। मॉर्गन ने जो वर्गीकरण दिया था उसमें उन्होंने समूह विवाह की चर्चा जरूर की थी, लेकिन वो बहुत प्राचीन काल में जब विवाह अपनी प्रारंभिक स्टेज में था उसको तीसरा चरण इन्होंने बताया था, लेकिन ये बहुत हजारों साल पहले की बात है समूह विवाह। और भारत में ऐसी कोई जनजाति नहीं है जो समूह विवाह करती हो। प्रश्न नंबर 67, भारत के जौनसर, जौनसार बाबर की शाखा जनजाति में किस प्रकार की विवाह पद्धति है वो प्रचलित है? जौनसार बाबर की जनजाति है खस जनजाति। कौन सी जनजाति है? खस जनजाति, खस जनजाति। तो इसमें किस प्रकार के विवाह है वो प्रचलित हैं? तो देखो भारत के अंदर कुछ जगह <clears throat> बहुपति और बहुपत्नी विवाह प्रचलित हैं। तो इनमें जो है तो आपको पता होगा कि एक विवाह का तो चर्चा बहुत कम होती है, बहुविवाह कई प्रकार के होते हैं। बहुविवाह दो प्रकार के होते हैं, एक बहुपति विवाह और एक बहुपत्नी विवाह। तो इसमें जो है वो क्या है, कौन सी है? बहुपति विवाह। क्या होता है? बहुपति विवाह होते हैं। बहुपति में यानी एक स्त्री के कई पति होते हैं, बहुत सारे पति होते हैं। तो ये जो बहुपति विवाह होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। एक भ्रातक बहुपति विवाह, जिसमें जो पति होते हैं वो आपस में भाई होते हैं, और एक अभ्रातक बहुपति विवाह, अभ्रातक यानी जो पति होते हैं वो आपस में भाई नहीं होते हैं। तो भ्रातक और अभ्रातक, तो भ्रातक बहुपति विवाह है वो इस खस जनजाति में पाई जाते हैं, और जो अभ्रातक बहुपति विवाह है वो भारत की नायर जनजाति के अंदर पाया जाता है। और टोडा एक ऐसी जनजाति है जिसमें भ्रातक बहुपति विवाह भी होते हैं और अभ्रातक बहुपति विवाह भी होते हैं। कुछ प्रश्न रह गए थे, दो तीन प्रश्न पहले पार्ट के अंदर। एक तो ये था कि बहुपति विवाह का अर्थ क्या है, तो मैंने क्या देख लिया, यहीं से देखा तो बी ऑप्शन ही देख लिया कि अनेक पुरुषों से विवाह करती है, ये नहीं देखा था कि अनेक। तो ये जल्दबाजी में आप ऐसी गलती मत करना, मैंने पहला पार्ट बनाया था तो मैंने इसको सही बता दिया था, क्योंकि जल्दबाजी में मैंने देखा कि स्त्रियां अनेक पुरुषों से विवाह करती है। इसमें यह सही क्या होगा कि एक स्त्री एक समय से एक से अधिक पुरुषों से विवाह करती है। अब मातृवंशीय अगर बात करें तो मातृवंशीय है वो खासी, गारो जो जनजातियां हैं, नायर, भारत के अंदर ये खासी, गारो और नायर, ये तीन प्रमुख मातृसत्तात्मक जनजातियां हैं, मातृवंशीय जनजातियां हैं। आगे है प्रश्न नंबर 68। हाँ, ये जो प्रश्न है 68, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है अगर किसी को नहीं पता है, क्योंकि सामाजिक न्याय की बात है वो बार बार परीक्षाओं में की जाती है, बार बार परीक्षाओं में की जाती है। तो प्रश्न है कि सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय का गठन कब किया गया? तो कब किया गया? उन्नीस सौ अट्ठानवे में किया गया। कब किया गया? उन्नीस सौ अट्ठानवे में किया गया। किसी समाज में विवाह का स्वरूप अतः निश्चित होता है। जो विवाह का स्वरूप है वो किससे निश्चित होता है? देखो, लास्ट में जाकर विवाह का जो स्वरूप होता है, धीरे धीरे हम प्रथाओं से कानून की ओर बढ़ रहे हैं, हम अनौपचारिक से औपचारिकता की ओर बढ़ रहे हैं, हम जो परंपरागत समाज से आधुनिक समाज की ओर बढ़ रहे हैं। तो जब इस प्रकार का स्वरूप होता है समाज का, तो उसमें अंतिम में जाके जो स्वीकार्य किया जाता है वो क्या किया जाता है? कानून के द्वारा। किसके द्वारा? कानून के द्वारा स्वीकार्य किया जाता है। किस विचारक ने धर्म का संबंध पूंजीवादी व्यवस्था के साथ जोड़ा? तो धर्म और पूंजीवाद की चर्चा है वो किसने की, पता ही होगा आपको। मैक्स वेबर ने कहा कि पूंजीवाद का उदय है। 1904 और 5, 1904-5 में इनकी पुस्तक आई थी द स्पिरिट ऑफ कैपिटलिज्म। तो पूंजीवाद का उदय, और एथिक्स ऑफ प्रोटेस्टेंट संप्रदाय की जो आचार संहिता थी उसकी वजह से पूंजीवाद आया। तो ये किसका मानना है? ये मैक्स वेबर का मानना है। इन्होंने दुनिया के छह बड़े धर्मों का अध्ययन किया था, जिसमें भारत के बौद्ध और हिंदू और इस्लाम धर्म थे, एक यहूदी धर्म था, एक चीन का कन्फ्यूशियस धर्म था और ईसाई धर्म था। अब है एक मुस्लिम पत्नी के पति द्वारा विवाह के समय दिए जाने वाला धन क्या कहलाता है? तो हमारे जो हिंदू धर्म में जो दहेज होता है, जो दहेज होता है उसे क्या कहते हैं? उसे मेहर कहते हैं। क्या कहते हैं? मेहर कहते हैं। और जनजातियों में से वधू मूल्य कहा जाता है। क्या कहा जाता है? वधू मूल्य कहा जाता है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? मेहर। ये भी कई प्रकार के होते हैं। मेहर है जो जो मैंने विवाह का टॉपिक है उसमें बता रखे हैं कि चार पांच प्रकार के मेहर होते हैं, जो वास्तव में कभी दिया जाता है, कई मेहर ऐसा होता है जो वास्तव में दिया नहीं जाता है, तो कई प्रकार के होते हैं। किसने कहा कि पुरुष के एकाधिकार की भावना और ईर्ष्या की भावना से परिवार की उत्पत्ति को प्रमुख कारण बताया गया? तो ये क्या है? एक पुरुष प्रधान विचारधारा है जिसमें कहा गया है कि पुरुषों ने अपने एकाधिकार को बनाए रखने के लिए, स्त्रियों को अपने कब्जे में करने के लिए परिवार नामक संस्था की रचना की। तो ऐसा किसने कहा था? ऐसा कहा था द हिस्ट्री ऑफ मैरिज में बेस्टर मार्क ने। किसने कहा था? बेस्टर मार्क ने कहा था। और कहा था कि एक विवाह ही दुनिया का सर्वमान्य विवाह माना जाता है, पहले भी था और अब भी था। आगे एक सिद्धांत है विकास का, आश्रित सिद्धांत। क्या है? आश्रित सिद्धांत। आश्रित सिद्धांत का मतलब, आश्रित का मतलब क्या होता है? निर्भर रहना। क्या होता है? निर्भर रहना। किस पर निर्भर रहना? तो जो विकसित देश हैं वो निर्भर करते हैं किनको? अविकसित देश, यानी जो गरीब देश हैं वो विकसित देशों पे आश्रित होते हैं, तो उसको क्या कहते हैं? आश्रितता का सिद्धांत कहते हैं। तो पूंजीपति देशों पे जो गरीब देश होते हैं वो आश्रित होते हैं। प्रश्न नंबर 74, विभिन्न जातियों के दो व्यक्तियों के परस्पर विवाह को क्या कहते हैं? विभिन्न जातियों के दो व्यक्ति, विभिन्न जातियों के दो व्यक्ति, तो उसे क्या कहेंगे? उसे अंतरजातीय विवाह कहेंगे। अंतरजातीय विवाह, एक ही जाति के अंदर उसको क्या कहेंगे? जाति अंतर विवाह या अंत विवाह, अंतर्जाति विवाह। तो ये आजकल इस पे एक क्वेश्चन आता है, मैं अगली क्लास में बताऊंगा आपको ऑनर किलिंग पे। ऑनर किलिंग की जो शुरुआत है वो ज्यादातर जो लिंग ऑनर किलिंग है, सम्मान के नाम पे जो हत्या होती है, वो 1955 के अंदर हिंदू विवाह अधिनियम हुआ था, उसमें समगोत्र विवाह को अनिवार्यता दे दी गई थी और अंतरजातीय विवाह को भी मान्यता दी गई थी। तो अंतरजातीय विवाह और अंतर्गोत्रीय विवाह दोनों के कारण ऑनर किलिंग होती है। इस पे डिटेल में चर्चा मैं अगले वीडियोज में करूंगा। कौन सा कथन सांस्कृतिक गुण के लिए होता है? कौन सा कथन है? संस्कृति मानव निर्मित है, संस्कृति सीखी जाती है, प्रत्येक समाज की संस्कृति समान होती है, संस्कृति में सामाजिक गुण निहित होता है। तो इसका सांस्कृतिक गुण बताना है। तो ये सारी की सारी संस्कृति की विशेषता है। ऑप्शन सी, प्रत्येक समाज की संस्कृति समान होती है, ये सांस्कृतिक गुण है। कौन सा शब्द सदस्यता को व्यक्त नहीं करता है? हम समुदाय के सदस्य होते हैं, हम समिति के सदस्य होते हैं, हम समूह के सदस्य होते हैं, हम सामाजिक संस्थाओं के सदस्य नहीं होते हैं। जैसे विवाह है, नात, नातेदारी है, इनके हम सदस्य नहीं होते हैं। किस विचारक का संबंध सांस्कृतिक वृद्धि के नव उद्विकासीय सिद्धांत से है? सांस्कृतिक वृद्धि देखो कि उद्विकासीय सिद्धांत, तो मॉर्गन, बीरस्टीड ये उद्विकासीय सिद्धांत के हैं। स्पेंसर भी आ जाते हैं उसमें, अपने दुर्खिम भी आ जाते हैं, कामटे भी आ जाते हैं, ये उद्विकासीय सिद्धांत से संबंधित है। लेकिन यहां पूछा गया कि नव उद्विकासीय सिद्धांत, तो स्टीवार्ड, स्टीवार्ड है वो नव उद्विकासीय सिद्धांत से रखते हैं। भावुकता प्रबल होती है, भावुकता किसमें प्रबल होती है? भावना में बहते, जब हम भावना में बहकर कोई काम करते हैं, भावुकता में कोई काम करते हैं, तो हमारा क्या होता है, तर्क है वो समाप्त हो जाता है, हमें तर्क क्षमता नहीं रहता है। ऐसा होता है मोब में। किसमें होता है? मोब। मोब मतलब भीड़। क्या होता है? भीड़। भीड़ के अंदर दिमाग नहीं होता है, भीड़ के अंदर तर्क नहीं होता है, भीड़ केवल भावुक होती है, वो कुछ कुछ भी कर सकती है, किसी की मृत्यु कर सकती, मक्सी सॉरी किसी को मार सकती है, किसी का घर जला सकती है। वो क्या है, एक जो अपनी तिल्ली होती है माचिस की, उसके जो ऊपर बारूद होता है उसके समान होती है। अगर एक के थोड़ी सी तिल्ली के आग लगी तो सारे के सारी जो माचिस की तिल्लियां हैं अगर वो साथ रखी है तो भीड़ वैसी ही होती है, साथ में ही होती है, तो सब जल जाती है। तो उसमें भेड़ चाल हम कह सकते हैं, उनका खुद का कोई दिमाग नहीं होता है। 79 है कि साइबर अपराध वह अपराध है जो कंप्यूटर नेटवर्क एवं हार्डवर्क के प्रयोग द्वारा किया जाता है। तो ऐसा किसने कहा है? ऐसा कहा है एम एल सुसमैन ने। ये आप नोट कर लीजिए, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट। आजकल साइबर क्राइम की चर्चा है वो हर परीक्षा में की जाती है, तो ये परिभाषा है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है।
इसको आप है वो अपने नोट्स के अंदर ऐड कर सकते हैं। प्राथमिक समूह की अवधारणा किसने दी, ये तो हम सभी जानते हैं कि प्राथमिक समूह की अवधारणा सी एच कुल्ले ने दी। और तीन प्रकार के जो उन्होंने प्राथमिक समूह बताए थे, कौन कौन से बताए आपको पता ही होगा। नंबर एक, सबसे पहले परिवार से शुरू होता है, फिर उसके बाद में पड़ोस से शुरू होता है, और फिर तीसरा उन्होंने मित्र मंडली, मित्र समूह को, ये तीन उन्होंने प्राथमिक समूह बताए थे। एक है 81 डी स्कूलिंग सोसाइटी, सॉरी ये क्या है, डी स्कूलिंग सोसाइटी, अविद्यालयकरण की अवधारणा है, वो किससे संबंधित है, तो ये इवान इलिच से संबंधित है। इन्होंने पुस्तक दी है डी स्कूलिंग सोसाइटी, जिसमें उन्होंने कहा है, क्या कहा है कि जो स्कूल है ये बच्चों के विकास में बाधक है। बच्चे को कहते हैं कि वो उसका जो सर्वांगीण विकास है, जो नैसर्गिक विकास है, प्राकृतिक विकास है, उसको रोक के वो किसी एक कृत्रिम दिशा के अंदर उसका विकास है वो करती है, यानी उसको नेचुरल रूप से वो बढ़ने से रोकते हैं विद्यालय। ये अवधारणा इन्होंने कही है। और इन्होंने कहा था कि ये जो स्कूल है, ये जो पूंजीपति वर्ग है, उनकी विचारधारा को स्कूल के माध्यम से थोपा जाता है, इसलिए स्कूलों को बंद कर दीजिए, अनौपचारिक शिक्षा दीजिए, औपचारिक शिक्षा की कोई आवश्यकता नहीं है। 82 क्या कहता है कि व्यक्ति की विचार शक्ति लुप्त प्राय हो जाती है, तो वो क्या आ गई, विचार शक्ति, यानी तर्क किसमें नहीं बचते हैं, समझ गए होंगे, अभी हमने चार परसेंट पहले ही चर्चा की थी, मोब जिसे कहते हैं। लेकिन यहां पे थोड़ा सा मैं अलग रखूंगा कि विचार शक्ति लुप्त प्राय हो जाती है तो भीड़ में हो जाती है, लेकिन यहां जो मुझे याद आ रहा है ऑप्शन था सही माना है यूपी पीजीटी के अंदर, जो आंसर की के अंदर वो क्या सही माना गया है, वो श्रोता समूह को सही माना गया है। किसको माना गया है, श्रोता समूह को सही माना गया है। उसमें भी हम काफी हद तक सही मान सकते हैं। देखो श्रोता समूह और भीड़ के अंदर क्या अंतर होता है। भीड़ एक केंद्र बिंदु के चारों तरफ इकट्ठी होती है, केंद्र बिंदु होता है कोई, चारों तरफ होती है, और श्रोता समूह किसी एक केंद्र इसका भी होता है, लेकिन ये बिखरी हुई हो सकती है। ये क्या हो सकती है, बिखरी हुई हो सकता है श्रोता श्रोता समूह, यानी पहले से नियोजित होता है। एक अंतर और क्या होगा कि जो श्रोता समूह है वो क्या होता है, पहले से नियोजित होता है। जैसे कहीं राजनीतिक दल की सभा होती है तो पहले निश्चित होता है कि इस क्षेत्र पर ये लोग प्रवचन देने के लिए यानी अपना प्रचार करने के लिए आएंगे, लेकिन भीड़ के अंदर नहीं होता है। भीड़ आकस्मिक रूप से किसी एक केंद्र बिंदु, जैसे कोई एक्सीडेंट हो गया तो वहां पे इकट्ठी हो जाती है। तो व्यक्ति की विचार विलुप्त, विचार शक्ति लुप्त प्राय हो जाती है, तो इसका सही आंसर माना गया है श्रोता समूह। 2001 की जनगणना के अनुसार निष्क्रिय मृत्यु दर यानी मृत्यु दर है वो कितनी मानी गई है? वो है मृत्यु दर है वो 12.5 है। कितनी है? 12.5। देखो मैं लगभग मैंने 99% क्या 100% ही सही आंसर देने का प्रयास किया है। फिर भी अगर आपको कुछ डाउट्स हो तो आप कमेंट में लिख सकते हैं। हो सकता है कि आपके डाउट हो, आप गलत हो, हो सकता है मैं भी गलत हो जाऊं। तो कोई भी अगर किसी पे क्वेश्चन पे डाउट लगता है तो आप निसंकोच से कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। अगर आप सही हैं तो उसको दुरुस्त करेंगे, अगर आप गलत हुए तो आपका आंसर है वो, आपकी जो शंका थी समाधान, उसका समाधान हो जाएगा, आपका डाउट है वो क्लियर हो जाएगा। प्रतिस्पर्धा किस प्रकार की सामाजिक प्रक्रिया है? प्रतिस्पर्धा किस प्रकार की सामाजिक प्रक्रिया है? ये एकीकरण नहीं करती है, आंशिक रूप से नहीं करती है, पूरी तरह से एकीकरण नहीं करती है। ये क्या है? पृथक्करण करती है। क्या है ये? पृथक्करण करने की प्रक्रिया है। प्रतिस्पर्धा और संघर्ष के अंदर अंतर क्या है? देखो, प्रतिस्पर्धा और संघर्ष दोनों ही असहयोगात्मक क्रिया है, लेकिन इसमें क्या होता है, इसके अंदर हिंसा का हिंसा का भाव होता है। क्या होता है? हिंसा का भाव होता है। ये प्रत्यक्ष होती है। जो संघर्ष होता है वो क्या होता है? प्रत्यक्ष होता है, डायरेक्ट होता है। ये लंबे समय नहीं होता, ये अनिरंतर है। ये क्या है? अनिरंतर हो सकता है, ज्यादा समय तक हम लड़ाई नहीं करेंगे। आप कुश्ती करेंगे दस मिनट में हो जाएंगे, लेकिन कंपटीशन लंबा करेंगे। जैसे यू यूपी पीजीटी की अभी अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो काफी लंबा समय हो गया है, तो आप कंपटीशन लड़ रहे हैं और जब तक एग्जाम नहीं होगा तब तक ये कंपटीशन करते रहेंगे, यानी इसके अंदर क्या है? निरंतरता है। लेकिन आप इनको क्या है, दूसरे प्रतिभागी उनको जानते नहीं है, इसलिए ये क्या है? अप्रत्यक्ष है। इसमें नियमों का पालन किया जाता है और हिंसा का भाव है वो नहीं होता है। तो आप देख लीजिए कि कौन सा है। तो प्रतिस्पर्धा कम मात्रा में पृथक्करण करती है, जबकि संघर्ष अधिक मात्रा में करता है। दोनों लाभ पहुंचाता है और पृथक्करण है वो दोनों को हानि पहुंचाता है। ये सामाजिक प्रगति में सहायक है, वो बाधक है, यानी उपरोक्त सभी, उपरोक्त सभी को माना गया है। आगे है पैंतालीस, निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? जाति तथा वर्ण दोनों जन्म पर आधारित है। दोनों जन्म पर आधारित नहीं है। वर्ण को किस पे आधारित माना जाता है? कर्म पे आधारित माना जाता है। दोनों कर्म पे नहीं है, जाति है वो जन्म पे आधारित है। दोनों वर्ग व्यवस्था पर आधारित नहीं है। तो जाति एवं वर्ण दोनों समाज में स्त्रीकरण, ये जाति नंबर एक, वर्ण दो और वर्ग तीन, ये क्या है? दास प्रथा भी रही है और जो स्टेट है, तो ये सब क्या है? सामाजिक स्तरीकरण के उपाय हैं। प्रश्न नंबर 87 द्वितीयक समूह है, परिवार, ऑफ़िस तो मैंने बताया था कि कुल्ले ने तीन प्रकार के प्राथमिक समूह की चर्चा की थी तो क्या बचता है? ऑफ़िस है, वो बचता है। ये क्या होगा? ये द्वितीयक समूह होगा। निम्न में से कौन सा स्थानीय समूह है? स्थानीय समूह कौन सा है? स्थानीय का मतलब जो स्थान से घिरा हो, जो स्थान पर आधारित हो। तो जाति बिखरी हुई हो सकती है, कोई ज़रूरी नहीं कि एक जाति के सारे के सारे लोग एक स्थान पर रहे। प्रजाति बिखरी हुई हो सकती है और सहजाति ये अलग चीज़ है तो जनजाति है, उसमें क्षेत्र विशेष होता है। जाति की परिभाषा क्या है? तो जाति एक बंद वर्ग है। जाति क्या है? एक बंद वर्ग है। जाति एक अंतर विवाही समूह है। जाति एक अंतर्विवाही समूह है। जाति एक तो इसमें ये तो नहीं है, ये शायद अंत विवाह होगा और अंतर्विवाही होगा। तो ये बात है कि जाति है वो अंतर्विवाही समूह है, ये बात सही है। लेकिन अगर हम परिभाषा की बात करें तो परिभाषा जाति एक बंद वर्ग है, ये परिभाषा किसने दी थी? ये मजूमदार ने दी थी। किसने दी थी? मजूमदार ने दी थी। आगे है, संस्कृति संकुल विभिन्न कालों में विकसित होकर अन्य मार्गों में प्रसारित होते हैं तो यह प्रसारवाद के समर्थक हैं। तो संस्कृति के जो तत्व हैं वो एक स्थान से अलग अलग क्षेत्रों में जाते हैं। तो इसके समर्थक कौन है? तो इसके समर्थक हैं ग्रेबर है, एकरमैन है, लोबी नहीं है, एलियट एवं पेरी नहीं है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ए। क्या हो जाएगा? ए। प्रश्न नंबर 81 निम्नलिखित में से कौन सी जनाकिकीय प्रक्रिया है? तो प्रजनन, मृतता, अस्वस्थता, धार्मिक संप्रदायों के बीच में जनसंख्या कोड। तो अस्वस्थता नहीं है, ये नहीं है, जन्म लेना और मृत्यु, ये क्या है? जनाकिकीय प्रक्रिया है। 92 है, निम्न में से कौन सा प्राथमिक समूह है? बार बार ये बड़े अजीब तरह के प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। ऐसा मैंने दो तीन जगह देखा है। यूपी के अंदर ये हम देख रहे हैं कि ये एक क्वेश्चन है, वो दो तीन बार रिपीट हो गया। एक हरियाणा असिस्टेंट प्रोफेसर का मैं देख के आया था, वहाँ पे उसी परीक्षा में क्या होता है पूछ लिया गया था कि Samajshastra के जनक कौन है। 10-15 प्रश्न बाद में एक दोबारा पूछ लिया कि Samajshastra के जनक कौन है, दो बार एक प्रश्न पूछ लिया। ये ऐसा आसान पेपर है जहाँ इंटरव्यू होता है ना, जहाँ इंटरव्यू होता है वहाँ इस प्रकार की प्रॉब्लम आती है कि जब इंटरव्यू के अंदर अगर कुछ गड़बड़ करनी हो ना तो पेपर को बहुत आसान देता है, बहुत आसान देते हैं, तो उसमें जो प्रश्न होते हैं उनका मार्जिन बहुत कम बचता है, फिर इंटरव्यू में ही सारा का सारा खेल है वो चलता है। ये रियलिटी है।
और राजस्थान के अंदर ये रियलिटी है, ऐसे कई केस आ चुके हैं और आरपीएससी मेंबर भी एक उसके अंदर इस प्रकार के रिश्वत प्रकरण में जेल जा चुके हैं। किसने समाज को भौगोलिक भाग्य निर्णायक बाद का सिद्धांत दिया? तो भौगोलिक सिद्धांत किसने दिया? यानी जो भौगोलिक भूभाग है या जो भौतिकवादी चीजें हैं वही निर्धारणकारी होती है। तो ये ऐसा किसका मानना है? हेंगिट हेटिंगसन का मानना है। सशक्त कार्यदल में कौन सा राज्य सम्मिलित नहीं है? In power action group, in powered action group. तो ये जो अविकसित राज्य हैं, अविकसित राज्य हैं उनके लिए बनाया गया है। तो कुल आठ राज्य हैं, आठ राज्य हैं जो अविकसित है, उनके लिए ये कार्यदल का गठन किया गया है। तो राजस्थान, छत्तीसगढ़ और उत्तर प्रदेश ये बीमारू राज्यों की श्रेणी में आते हैं, तो ये तो स्वाभाविक सी है। लेकिन पंजाब है वो भारत के अंदर सबसे अधिक प्रति व्यक्ति आय वाला राज्य माना गया है, इसलिए इसको विकसित की श्रेणी में रखा गया है। बीमारू राज्य नाम सुना है क्या? बी मारू राज्य, ये बीमारू राज्य है। चार राज्य हैं जिनको बीमारू राज्य की श्रेणी में कहा जाता है। बी से, बी आई से मतलब बिहार, क्या है? बिहार है। और मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़ पहले मध्य प्रदेश का ही भाग था, तब से ये प्रचलित है। आर का मतलब राजस्थान है और यू का मतलब यूपी है। रुथ बेनेडिक्स के नाम से किस अवधारणा के साथ जुड़ा है? तो रुथ बेनेडिक्स ने कौन सी अवधारणा दी थी? संस्कृति तत्व संकुल प्रतिभान विलंबना। तो संस्कृति तत्व और संस्कृति संकुल की अवधारणा किन्होंने दी थी? किन्होंने दी थी ये दो अवधारणाएँ, संस्कृति तत्व या संस्कृति ट्रेट। ये संस्कृति ट्रेट और संस्कृति संकुल रोल सेट का ये किन्होंने दी थी? ये विस्लर ने दी थी। किसने दी? विस्लर ने ये अवधारणा दी। विस्लर है, सॉरी, किसने दी? विस्लर ने दी। सांस्कृतिक प्रतिमान की अवधारणा है वो रुथ बेनेडिक्स ने दी और तीन प्रकार की उन्होंने सांस्कृतिक प्रतिमान बताए थे। और सांस्कृतिक विलंबन की अवधारणा है वो ओगबर्न ने 1922 के अंदर अपनी पुस्तक द सोशल चेंज के अंदर दिया था, जब भौतिक संस्कृति की तुलना में अभौतिक संस्कृति पिछड़ जाती है। 96 है कि औपचारिक संबंध में किन समूहों में पाए जाते हैं? तो स्वाभाविक सी बात है, जो द्वितीयक समूह होते हैं उनमें औपचारिक संबंध पाए जाते हैं। संस्कृति पर्यावरण का मानव निर्मित हिस्सा है, ये किसने कहा? तो ये मानना है हर्स्कोविट्स का मानना है। और बेलोवस्की ने इसे एक जीवन पद्धति के रूप में स्वीकार किया। 98 है कि संस्कृति का विकास मानव कर मानव में पाया जाता है पशु में नहीं। पशुओं में क्यों नहीं पाया जाता है ये पूछना चाह रहा होगा। क्यों नहीं पाया जाता है कि उनमें एक तो बोलने की क्षमता नहीं होती है, उनमें सीधे खड़े हो रहने की क्षमता नहीं होती है, उनमें अंगुलियों और कलाइयों को मोड़ने की क्षमता नहीं होती है। जैसे अपने ऐसे ऐसे कर लेते हैं ना, कलाइयों को ऐसे घुमा लेते हैं, वो पशु है वो नहीं घुमा पाते हैं, इसलिए उनमें संस्कृति का विकास है वो नहीं हो पाया। 99 है, <clears throat> समाज में किस स्थिति में को सांस्कृतिक विलंबना कहा? मैंने अभी इस पे चर्चा ही कि जब संस्कृति के दो पारस्परिक भाग, भौतिक और अभौतिक भाग, एक दूसरे से पिछड़ जाते हैं। पिछड़ता कौन है? अभौतिक संस्कृति पिछड़ती है, जबकि भौतिक संस्कृति जिसे हम सभ्यता कहते हैं, मैकाइवर ने भौतिक संस्कृति को क्या कहा? सभ्यता। तो सभ्यता की तुलना में अ, जो अभौतिक संस्कृति पिछड़ जाती है तो उसे सांस्कृतिक पिछड़ापन कहा जाता है। कौन सा कथन एंगिस्टन द्वारा दिया गया है? <clears throat> तो अभी चर्चा की, ये प्रश्न बार बार पता नहीं क्यों किस प्रकार से पूछे गए हैं। अभी मैंने चर्चा की थी ना कि भौगोलिक परिस्थितियां हैं वो समाज के भाग्य का निर्धारण करती है, तो ये दोबारा प्रश्न ये भी दोबारा आ गया है। किस ने टिप्पणी की कि एक व्यक्ति ने तो मानव पैदा होता है और न ही सामाजिक वर्ण, ये दोनों ही बनता है। तो समाजीकरण द्वारा तो क्या है कि व्यक्ति है वो मानव के रूप में पैदा नहीं होता है, वो एक क्या होता है? प्राणी होता है। थोड़ा सा देखना, मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, तो प्राणी तो इस दुनिया के अंदर जिनके अंदर प्राण है वो क्या है? प्राणी है। तो हम भी एक प्राणी है, हम भी एक जानवर ही है, हमारे अंदर जान है। लेकिन मानव को किस प्रकार अरस्तु ने क्या कहा था कि मानव एक सामाजिक प्राणी है। क्या है? मानव एक सामाजिक प्राणी है। तो सामाजिक प्राणी किसके जरिए बनता है? समाजीकरण के द्वारा बनता है। किससे बनता है? समाजीकरण के द्वारा बनता है। तो क्या है ये? सही है। प्रश्न नंबर 102, आधुनिक समाज में अधिकांश सामाजिक स्थितियां होती है। आधुनिक समाज में, परंपरागत समाज में प्रदत्त होती है और आधुनिक में अर्जित होती है। सामाजिक नियंत्रण का सबसे महत्वपूर्ण अभिकरण कौन सा है? तो सबसे जो महत्वपूर्ण अदा करता है तो वो परिवार है। स्कूल करता है, पड़ोस करता है, नातेदारी करता है, लेकिन ये बाद की बातें हैं। सबसे पहले तो परिवार और पारिवारिक जो लोग होते हैं वही होता है, और पूरी उम्र है वो परिवार उसको नियंत्रित करता रहता है। स्कूल है वो द्वितीयक समाजीकरण करता है, नियंत्रण स्थापित करता है। पड़ोस और नातेदारी जरूर करते हैं, ये अनौपचारिक है। ये तीनों क्या है? अनौपचारिक साधन है और ये औपचारिक है। लेकिन सबसे अगर भूमिका की बात करें तो परिवार का नंबर है वो सबसे पहले आता है। अगर आप यूपीपीजीटी की तैयारी कर रहे हैं अभी एग्जाम तो डिसाइड नहीं हुई है, तो हमने एक ऐप लॉन्च कर रखा है, ऐप का नाम है sociology classes in Hindi. तो उसमें आपको टोटल वीडियोस आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग, टोटल जो टॉपिक्स हैं उनके मॉक टेस्ट और पुराने पेपर्स जितने भी है वो सब और उनकी पीडीएफ वहाँ पे उपलब्ध रहेगी आपको, और लगभग हजार बारह सौ रुपये उसकी फीस है। 104 है कि कौन सा सामाजिक विचारक सांस्कृतिक विलंबना के लिए जाना जाता है। मैंने अभी चर्चा की थी 1922 के अंदर ओगबर्न ने अपनी पुस्तक सोशल चेंज के अंदर सांस्कृतिक विलंबना की अवधारणा प्रस्तुत की। 105 है सामाजिक नियंत्रण का कौन सा स्तंभ संबंध जननीति से है, जननीति से है, जनता की नीति। तो क्या हो जाएगा? नमस्ते करना, वैसे इसको हम बोलते हैं राम राम करना, तो अलग अलग बोल देते हैं। जैसे यूपी के अंदर हम इसको नमस्ते बोल देते हैं और हरियाणा के अंदर राम राम सा बोल देते हैं। राजस्थान के अंदर नमस्ते को बोला जाता है, पश्चिम जो राजस्थान है उसमें खम्मा घणी। क्या बोला जाता है? खम्मा घणी। जाति व्यवस्था और गुजराती में क्या बोला जाता है? केम छे। सॉरी, वो थोड़ा सा अलग हो जाता है, केम छे का मतलब कि आप कैसे हो, पर ये एक सामान्य रीतियां हैं बुलाने की। जाति व्यवस्था की रीढ़ की हड्डी है, जाति व्यवस्था की रीढ़ की हड्डी क्या है? अब इसमें है वो थोड़ा डाउट है, क्योंकि ये सारी की सारी है, ये नहीं मान सकते। जाति व्यवस्था की रीढ़ की हड्डी है वो अंतर्विवाह है, अंतर्विवाह से ही, सॉरी अंतर्विवाह है तो नहीं आएगा, अंतर्विवाह होता तो आ जाता। व्यवस्था का निर्धारण जन्म से होता है तो ये होता है, तो ये भी होता है, लेकिन यहां स्पष्ट नहीं कहा गया है। तो इसका सही आंसर होगा कि सामाजिक स्थिति का निर्धारण है वो जाति व्यवस्था करती है, ये एक जन्मजात व्यवस्था है। यहाँ पे व्यवस्था का निर्धारण है जन्म से है, ये भी हो सकता है, लेकिन सही है वो सामाजिक स्थिति का निर्धारण माना गया है। समाजीकरण किस प्रकार की प्रक्रिया है? तो समाजीकरण है किस प्रकार की प्रक्रिया है? व्यक्ति के व्यक्तित्व को बनाने की प्रक्रिया। व्यक्तित्व यानी समाजीकरण है वो एक व्यक्ति को सामाजिक प्राणी बनाता है। सामाजिकता को हम क्या कहते हैं? व्यक्तित्व कहते हैं। प्रश्न नंबर 108, समाज, समाज में प्रदत्त सामाजिक स्थिति तय होती है, किससे होती है? आमदनी से नहीं होती है, शिक्षा से नहीं होती, जन्म से होती है। अर्जित किससे होती है? आमदनी और शिक्षा से होती है। कौन सा सामाजिक नियंत्रण लागू करता है? कौन सामाजिक नियंत्रण लागू करता है? कर, तीनों ही करते हैं। ये औपचारिक, सॉरी अनौपचारिक सामाजिक नियंत्रण लागू करते हैं और ये औपचारिक।
निम्न में से कौन सा कथन सही है? व्यक्तित्व की जड़ें संस्कृति में होती है, संस्कृति की जड़ें व्यक्तित्व में होती है, तो ये तो होने ही वाला नहीं है। संस्कृति की जड़ें व्यवहार में होती है, उपयुक्त में से कोई नहीं। कौन सा कथन है वो सही है? तो व्यक्तित्व की जड़ें हैं वो संस्कृति में होती है, ये सही है। संस्कृति की जड़ें व्यवहार में होती है, ये भी सही है, क्योंकि संस्कृति है वो व्यवहार से ही बनती है, तो इसका ये आंसर है वो सही माना गया है। सामाजिक नियंत्रण दृढ़ होता है, छोटे समुदायों में, एक रूपीय समुदायों में, धर्म के महत्व देने वाले समुदायों में, उपयुक्त तीनों में, तो उपयुक्त तीनों में ही होता है। कौन सा व्यवहार सामाजिक नियंत्रण से मेल नहीं खाता है? हड़ताल पे जाना। कौन सा? हड़ताल पे जाना। सामाजिक परिवर्तन की दर में तीव्रता होती है, तीव्रता किसमें होगी? नगरों के अंदर होगी, और वो भी किसमें? बृहत्तर नगरों के अंदर होगी। थोड़ा मैं जल्दबाजी कर रहा हूं, मुझे कहीं जाना है, थोड़ा लेट हो रहा था, इसलिए जल्दी जल्दी आपको रिपीट कर रहा हूं, लेकिन फिर भी व्याख्या तो अपनी पूरी हो ही रही है। 114 सामाजिक नियंत्रण मुख्य लक्षण है, बिल्कुल इजी है। किसमें होगा? आदर्श नियमों, सामाजिक मूल्यों का अनुपालन करना। कौन सा सिद्धांत सामाजिक परिवर्तन का सिद्धांत है? उपयुक्त दोनों। ज्यादा जल्दी हो गई। सामाजिक स्तरीकरण का अर्थ है समाज सामाजिक स्थिति के अनुसार विभाजन। समाज क्या है? सामाजिक स्थिति के अनुसार विभाजन, स्तरीकरण, यानी समाज में व्यक्ति की जो स्थिति होती है उनके आधार पर उच्चता और निम्नता के क्रम पे विभाजन। सामाजिक परिवर्तन में बाधा पहुंचाने वाले के कारक कौन कौन से हैं? तीनों ही है। संस्कृति और सभ्यता में अंतर है, तो वही संस्कृति, तो आगबर ने संस्कृति के दो बताए थे, भौतिक संस्कृति और अभौतिक संस्कृति। तो अभौतिक संस्कृति को तो मैकाइवर ने संस्कृति कहा और भौतिक को क्या कहा मैकाइवर ने? सभ्यता कहा। तो पहला आंसर सही हो जाएगा। कर्म का सिद्धांत किसने दिया? भगवत गीता में श्री कृष्ण जी के द्वारा दिया गया कि क्या दिया, उसका निष्कर्ष क्या है कर्म के सिद्धांत का, जो हम पे भी लागू होता है हजारों सालों के बाद भी। ये कर्म का सिद्धांत और भगवत गीता की शिक्षा हमारे लिए बहुत उपयोगी है। तो कर्म का सिद्धांत क्या है कि जैसा कर्म करेंगे वैसा फल मिलेगा, अच्छा करेंगे अच्छा मिलेगा, बुरा करेंगे बुरा मिलेगा, और जितना कर्म करेंगे उतना फल मिलेगा। फल तो मिलेगा ही मिलेगा, उसको तो मिलेगा ही, फल तो मिलना ही मिलना है। और ज्ञान में लगाया हुआ कर्म कभी बेकार नहीं जाता, लेकिन मिलेगा कितना? अगर मान लेते हैं हमारी 300 पोस्टें हैं और हम 30,000 तैयारी कर रहे हैं, तो जो सबसे ज्यादा मेहनत करने वाले हार्ड वर्क नहीं, साथ में स्मार्ट वर्क है। तो उन 300 ने ज्यादा किया तो उनको मिलेगा, सीखा तो उनने भी कुछ है लेकिन वो कुछ रह गए है, अगर उनको फिर से प्रयास करना पड़ेगा। एक हिंदू के सामाजिक जीवन में आश्रम कौन कौन से हैं? तो चार आश्रम होते हैं, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास आश्रम। धीरे धीरे परिवार है वो समाप्ति की ओर है, ऐसा किसने कहा? ऐसा विलियम गुड्डे ने कहा। किन्होंने कहा? विलियम गुड्डे ने। चार वर्ण कौन से है? तो चार वर्ण है वो कौन से हैं? क्षत्रिय, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, ये चार वर्ण है। कर्म के सिद्धांत को किसने समझाया? अभी हमने चर्चा की, कृष्ण जी ने भगवत गीता के अंदर अर्जुन को उपदेश दिया था गीता का, और उनके आधार पे ये अध्यायों में विभाजित है। प्रश्न नंबर 124, भारतीय सामाजिक दर्शन के अनुसार कितने संस्कार बताए गए? तो 16 संस्कार होते हैं। कितने संस्कार होते हैं? 16 संस्कार होते हैं जो जन्म से पहले ही प्रारंभ हो जाते हैं। कब प्रारंभ हो जाते हैं? जन्म से पूर्व ही संस्कार है वो प्रारंभ हो जाते हैं। लेकिन एक मजे की बात और है कि जो पहला होता है वो जब गर्भ धारण होता है, 3 महीने का बच्चा होता है, तब पहला संस्कार होता है। फिर धीरे धीरे चलते चलते जन्म के समय कई संस्कार हो जाते हैं, विवाह के समय कई संस्कार हो जाते हैं। तो विवाह कौन सा संस्कार है? विवाह कौन सा संस्कार है? विवाह 15वां संस्कार है। और विवाह के बाद में डायरेक्ट कौन सा संस्कार आता है? अंत्येष्टि संस्कार आता है। यानी जिंदगी में जितने संस्कार करने हैं, अच्छा जीवन यापन करना है, वो विवाह से पहले कर लो। विवाह के बाद में तो केवल मरना ही बाकी बचा है, बाकी जिंदगी में कोई काम नहीं बचा हुआ है, सब खत्म हो चुके हैं। ये यानी कुछ इसमें एग्जाम्पल ये भी दे देते हैं कि संस्कारों के हिसाब से विवाह तक ही संस्कार है, उसके बाद में जो अंत्येष्टि होगी वो मरने के बाद होगी। यानी अपने जीवन काल में विवाह ही अंतिम संस्कार है। फिर अंतिम संस्कार जो होता है उसमें व्यक्ति खुद नहीं होता है, यानी अंत्येष्टि। हिंदू विवाह की प्रकृति है तो क्या है हिंदू विवाह की प्रकृति? संविदात्मक नहीं है, धार्मिक नहीं है, नैतिक नहीं है, सामाजिक है। क्या है? सामाजिक है। हिंदू विवाह है वो क्या है? सामाजिक भी है और इसमें एक धार्मिक परंपरा भी है। क्या है? धार्मिक परंपरा भी है। तो इस प्रकार से हमारी जो क्लास है वो समाप्त हो गई है। अगर आपको क्लास अच्छी लगी या कोई सुझाव देना चाहे तो आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से लिख सकते हैं। तो आपने इतने प्रेम से मुझे सुना, इसलिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जाते जाते लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना।